पूर्वोत्तर का राज्य Manipur फिर हिंसा की आग में सुलग रहा है। इस बीच राज्य सरकार ने केंद्र सरकार से अब कहा है AFSPA हटा दें। अब ये AFSPA कानून भला है क्या? इसे हटाने की मांग क्यों तेज हो रही है? इस कानून से सेना को कैसे मिलते हैं स्पेशल पावर्स? सब कुछ बताएंगे आपको इस वीडियो में। नमस्कार, मेरा नाम है मेघना सचदेवा, आप देख रहे हैं LokmatHindi. सबसे पहले आपको ये बता देते हैं कि 16 नवंबर को Manipur में 11 नवंबर से लापता कुछ लोगों के शव मिले हैं। आरोप है कि जब CRPF के जवानों की कथित तौर पर मुठभेड़ हुई थी, जिसमें 10 हथियारबंद संदिग्ध चरमपंथी मारे गए थे, उसके बाद से ही कुछ और लोग भी लापता थे। अब शव मिलने के बाद हिंसा और बढ़ गई। सीएम बीरेन के निजी आवास और कई मंत्रियों के घर आग के हवाले कर दिए गए। भीड़ बेकाबू हो गई। हालात को संभालने के लिए कई इलाकों में कर्फ्यू है तो इंटरनेट सेवाएं भी बंद हैं। और इसी बीच Manipur सरकार ने केंद्र से राज्य के 6 पुलिस स्टेशंस के अधिकार क्षेत्र में आने वाले क्षेत्रों से AFSPA हटाने की मांग की है, उसकी समीक्षा करने और उसे खत्म करने की मांग की है। AFSPA अब है क्या? AFSPA अशांत इलाकों में लागू किया जाता है। ऐसे इलाकों में सुरक्षा बलों के पास बिना वारंट के किसी को भी गिरफ्तार करने की ताकत होती है और कई मामलों में तो बल प्रयोग भी किया जा सकता है। पूर्वोत्तर में सुरक्षा बलों की मदद करने के लिए 11 सितंबर 1958 को इस कानून को पास किया गया था। 1989 में जब जम्मू कश्मीर में आतंकवाद बढ़ा तो यहां भी 1990 में AFSPA लागू कर दिया गया था। अब ये अशांत क्षेत्र कौन होंगे ये भी केंद्र सरकार ही तय करती है। AFSPA सिर्फ अशांत क्षेत्रों में ही लागू होता है, इसके अलावा शांत क्षेत्रों में इसे लागू नहीं किया जाता। इस कानून के तहत सुरक्षा बल किसी भी संदिग्ध व्यक्ति के घर तलाशी ले सकते हैं, उसे बिना वारंट गिरफ्तार कर सकते हैं, उससे पूछताछ कर सकते हैं। कानून का उल्लंघन करने वाले को चेतावनी देने के बाद बल प्रयोग और उस पर गोली चलाने की भी अनुमति ये कानून देता है। इस कानून के तहत सुरक्षा बलों को किसी के भी घर या परिसर की तलाशी लेने का भी पूरा अधिकार मिला है और इसके लिए सुरक्षा बल जरूरत पड़ने पर बल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं।
अगर सुरक्षा बलों को ऐसा अंदेशा होता है कि उग्रवादी या उपद्रवी किसी घर या बिल्डिंग में छिपे हुए हैं तो उसे तबाह किया जा सकता है इस कानून के तहत। इसके अलावा वाहनों को रोककर उनकी तलाशी भी ली जा सकती है। जब तक केंद्र सरकार मंजूरी ना दे तब तक इस मामले को लेकर सुरक्षा बलों के खिलाफ कोई मुकदमा या कानूनी कार्रवाई भी नहीं की जा सकती है। AFSPA हटने से क्या होगा, इस पर भी बात करते हैं। इससे अशांत इलाके अशांत क्षेत्र नहीं रह जाएंगे, ये इलाके भी अब शांत क्षेत्र में रहेंगे। इसके अलावा सुरक्षा बलों की शक्तियां जो AFSPA के तहत उन्हें मिली थी वो सीमित हो जाएंगी। वो, अ, अंदेशा या शक के आधार पर किसी पर बल प्रयोग नहीं कर पाएंगे, गोली नहीं मार पाएंगे, तलाशी नहीं ले पाएंगे। जिस तरह अभी सुरक्षा बल बिना वारंट किसी की भी तलाशी ले पा रहे हैं, गिरफ्तारी कर सकते हैं, शक के आधार पर उन पर गोली चला सकते हैं। AFSPA हटने के बाद से ये सब नहीं हो सकेगा। गृह मंत्रालय ने 14 नवंबर को ही इम्फाल पश्चिम जिले में सेकमाई पीएस और लामसांग पीएस और इम्फाल पूर्व में लामलाई बिष्णुपुर में मोइरांग और कांगपोक की कई और ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर, अ, ये AFSPA लागू किया था। इसके अलावा जहां पर हिंसा सबसे ज्यादा पिछले दिनों में हुई है, अ, जिरीबाम, उसके अंतर्गत आने वाले क्षेत्रों में भी AFSPA को फिर से लागू कर दिया था। लेकिन Manipur सरकार ने केंद्र से राज्य के 6 पुलिस स्टेशन के अधिकार में आने वाले क्षेत्र यहां पर AFSPA की समीक्षा करने और उसे हटाने का अनुरोध अब किया है। Manipur में AFSPA के खिलाफ इरोम चानू शर्मिला ने 16 साल तक अनशन किया था। एक वो वक्त भी था। नवंबर 2000 में आयरन लेडी के नाम से मशहूर इरोम शर्मिला के सामने एक बस स्टैंड के पास 10 लोगों को सैन्य बलों ने गोली मार दी थी। इस घटना का विरोध करते हुए उस वक्त 29 साल की इरोम ने भूख हड़ताल शुरू कर दी थी और 16 साल तक यह हड़ताल चली थी। अब एक बार फिर से वापस आते हैं जो ताजा हिंसा चल रही है Manipur में, उस पर रिपोर्ट्स ये कहती हैं कि 16 नवंबर को जिरीबाम में बराक नदी के तट से दो महिलाओं और एक बच्चे का शव मिला था। शक है कि इन्हें 11 नवंबर को कुकी उग्रवादियों ने अपहरण कर अपने साथ ले गए थे। जिरीबाम से ही इनका अपहरण किया गया था। 11 नवंबर को ही सुरक्षा बलों ने 10 बंदूकधारी उग्रवादियों को मार भी डाला था, जबकि कुकी जो संगठन ने इन 10 लोगों को विलेज गार्ड बताया था। 15 नवंबर की रात भी एक महिला और दो बच्चों के शव मिले थे, जबकि कुकी समुदाय से जुड़े कुछ लोग मुठभेड़ में मारे गए लोगों के लिए न्याय की मांग कर रहे हैं, लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं। शुक्रवार को चुराचांदपुर में सैकड़ों लोगों ने एक बार फिर से विरोध शुरू किया। उनकी ये मांग है कि मुठभेड़ की न्यायिक जांच हो।
कुकी संगठनों ने यह दावा भी किया है कि मरने वाले उग्रवादी नहीं थे, सभी कुकी गांव के वॉलंटियर्स थे। साथ ही यह भी कहा था कि CRPF को मंगलवार को हुई घटना को ध्यान में रखते हुए अपना कैंप नहीं छोड़ना चाहिए। अब इस मामले को संभालने के लिए कर्फ्यू लगाया गया है, इंटरनेट सेवाएं बंद कर दी गई हैं, लेकिन कुकी और मैतेई समुदाय एक बार फिर से आमने सामने नजर आ रहे हैं। और इस मामले में CRPF पर जब ये आरोप लगे हैं कि उन्होंने जिनको मार गिराया है वो वॉलंटियर्स थे, तो हिंसा और भड़क गई। और अब जब लापता लोगों के शव मिले हैं तब हालात को संभालना काफी मुश्किल हो गया है। इस बीच अब राज्य सरकार ये मांग कर रही है कि AFSPA कानून को हटाया जाए, यानी सुरक्षा बलों की जो स्पेशल पावर्स हैं उन्हें कम कर दिया जाए। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही।